नमस्कार, मैं Brajesh Rajput आपका स्वागत करता हूं The Talk Time में। आज के टॉक टाइम में हमारे साथ जो अतिथि हैं वो बहुत खास हैं। वो हैं 2007 बैच के IAS अफसर और मध्य प्रदेश सरकार के गृह सचिव श्री Om Prakash Srivastava. सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है टॉक टाइम में।
नमस्कार,
हम लोग आपको लंबे समय से बुलाना चाह रहे थे कि आप आते हैं हमारे स्टूडियो और आप चूँकि आपकी प्रतिभा कुछ अलग भी है कि आप अच्छे ऑफिसर तो हैं ही, साथ में बहुत अच्छे लेखक भी हैं, तो उन सब पे हम आपसे बात कर सकें। तो सर, मेरा पहला सवाल आपसे यही है कि आप चूँकि मध्य प्रदेश के टीकमगढ़ के ही रहने वाले हैं, तो एक छोटे से कस्बे से लेके यहाँ तक के सफ़र में क्या वो चीज़ रही जो आपको यहाँ तक लाई, कौन सी बड़ी इंस्पायरिंग चीज़ रही?
thank you. आ, मेरी जो प्रारंभिक शिक्षा हुई हायर सेकेंडरी तक वो टीकमगढ़ में हुई और मैं मैथमेटिक्स का विद्यार्थी था। तो मेरी बड़ी इच्छा थी कि मैं इंजीनियर बनूं और उस समय इंजीनियर बनने के लिए बड़ा समाज में प्रेस्टेज होती थी, अगर कोई इंजीनियरिंग कॉलेज में निकल गया तो बड़ा उसको सम्मान मिलता था। तो मैंने निरंतर प्रयास किया, लेकिन मैं किसी कारण से नहीं निकल पाया। जब मेरे कुछ नंबर कम रहे तो मैं बीएससी एग्रीकल्चर करने एग्रीकल्चर कॉलेज ग्वालियर पहुंच गया। वहाँ भी मैं तीन साल लगातार मैंने प्रयास किया, लेकिन तीन साल तक मेरे कुछ ना कुछ थोड़े बहुत नंबर कम होते थे और मैं इंजीनियरिंग में सेलेक्ट नहीं होता था। तो उसके बाद फिर मुझे लगा कि अब मुझे क्या करना चाहिए। इसी बीच मैं विवेकानंद केंद्र के संपर्क में आया और एक स्वामी आत्मानंद जी महाराज उस समय थे, उनके एक कार्यक्रम में मैं गया तो उन्होंने गीता का एक श्लोक हमको बताया। जब मैंने उनसे पूछा कि ऐसा क्यों है कि मैं मेहनत करता हूँ और सफल नहीं होता, तो उन्होंने गीता का श्लोक बताया जिसका अर्थ ये था कि भाग्य का जो जो रोल है वो केवल बीस परसेंट है, अस्सी परसेंट आपको पुरुषार्थ है।
अच्छा।
अधिष्ठानम तथा कर्ता करणम च पृथक विधम विविधाश्च पृथक चेष्टा दैवम चैवात्र पंचमम। उससे मेरे जीवन में एक टर्निंग पॉइंट आया। मुझे ये लगा कि ये तो बड़ी अलग बात है कि पुरुषार्थ अस्सी परसेंट और भाग्य बीस परसेंट। और फिर मैंने एक दिशा तय की कि अब मैं पीएससी दूंगा, यूपीएससी दूंगा। और उसके बाद फिर मैं उन्नीस सौ नवासी बैच में डिप्टी कलेक्टर हुआ और उसके बाद दो हज़ार सात में मैं सिर्फ इसमें IAS में मेरा प्रमोशन हुआ।
जी सर, आप तो मैंने बड़ा स्पिरिचुअल चीज़ों से भी आप बहुत जुड़े हुए, तो जैसे आपने बताया कि शुरुआत से ही आपको इन सब चीज़ों का शौक़ था, तो जो टीकमगढ़ में आप पढ़ाई की तो कुछ वहाँ के कुछ किस्से बताइए।
टीकमगढ़ में चूँकि उस समय आप जानते हैं कि सारे सरकारी स्कूल चला करते थे और आ, मेरा मैथमेटिक्स में और साइंस में बड़ा रुचि होती थी। तो एक बार विज्ञान मेला लगा, तो विज्ञान मेला में एक एक ऐसा एक, अब आजकल तो कैलेंडर होते हैं, हम लोग अपने कंप्यूटर पर देख लेते हैं कि दो हज़ार छब्बीस में पच्चीस दिसंबर कौन से दिन पड़ेगा या पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को कौन सा दिन था, तो आसान है।
जी।
उस समय ऐसा आसान नहीं होता था। तो आप जानते हैं कि सारे महीने की बस सात ही दिन से एक या तो सोमवार से शुरू होगा या रविवार से होगा, तो सात तरह के ही महीने हो सकते हैं। तो जब मैं नबी में पढ़ता था तो मैंने इसको जोड़कर एक बड़ा साधारण सा एक वो बनाया कि अगर हम किसी सन के ऊपर बटन दबाते हैं और उसके साथ में किसी माह के ऊपर दबाते हैं तो वो जो उस सन का जो माह होगा उसके नीचे बल्ब जलना शुरू हो जाता था, क्योंकि माह तो सात ही तरह के हो सकते हैं, दिन भले तीस और इकतीस हो। तो मैंने जब उसको अपने घर पर लकड़ी अकड़ी को काट के बनाया तो वो खूब बड़ा बना, उसके ऊपर खूब सारे तारों का जाल बन गया। तो जब मैं उसको स्कूल में लेके गया तो उसी समय स्काई लैब गिरा था, उन्नीस सौ उन्यासी की बात है, मैं नवीं में पढ़ता था।
जी जी जी।
तो बच्चों ने चिढ़ाना शुरू कर दिया कि स्काई लैब बना के ले आइए। <laughs> फिर वो शिक्षा मंत्री उस समय आए तो उन्होंने कहा कि बताओ एक जुलाई और कोई सन था, मुझे याद नहीं है, कोई आई थिंक सतहत्तर या ऐसा कुछ था, उस दिन कौन सा दिन था? तो मैंने तुरंत उसको अपना तारा टच किया, बैटरी वैटरी लगी हुई थी तो उसमें जल गया कि एक सोमवार था। तो बड़े खुश हुए, बोले वो सोमवार को मैंने एडमिशन लिया था स्कूल में।
अच्छा।
तो फिर मुझे लगा मैं उसमें उसको लेके फिर हम संभाग स्तर तक गए तो बड़ा प्रोत्साहन मिला कि अरे हमने ऐसा किया, लोग इसको स्काई लैब कहते थे <laughs> और और हमको इतना सम्मान मिला कि शिक्षा मंत्री आए सब। तो बच्चों पे इन चीज़ों का बड़ा प्रभाव पड़ता है छोटे में।
जी, तो आपकी विज्ञान की सोच रही और फिर धीरे धीरे आपने उसको इंस्पायर किया। तो हमने जब इस आप इस प्रोफेशन में आए, खासकर प्रशासनिक सेवा में, तो उससे कितना कितनी मदद मिली सब चीज़ों की?
देखिए, अगर आपका साइंटिफिक टेम्परामेंट है, साइंस आए या ना आए वो एक बिल्कुल अलग चीज़ है।
जी।
अगर साइंटिफिक टेम्परामेंट है तो आप हर चीज़ को उस तरह से उसको तार्किक रूप से सोचेंगे, उसके सारे पहलुओं पर विचार करेंगे और उसका कोई निष्कर्ष निकालेंगे। तो आवश्यक नहीं है कि आप अपनी पूर्व धारणाओं से प्रभावित हो जाएंगे। तो मुझे लगता है कि मैंने जितना प्रयास किया कि कोई चीज़ सामने आती है तो मैं उसी साइंटिफिक टेम्परामेंट से समझूं, उसके बारे में विचार करूं और उसका कोई सॉल्यूशन निकालने का प्रयास करूं।
सर, आपने कई जगहों पे कलेक्टर भी रहे हैं, रीवा, मंदसौर, शिवपुरी में। और मुझे याद है हम लोग जब मंदसौर गए थे, आपको उस वक्त जब वहाँ भेजा गया था तो आ, किसान गोलीकांड हुआ था मंदसौर में बहुत बड़ा, और फिर उसके बाद आपको वहाँ जो अशांति फैली हुई थी उसको शांत करने के लिए भेजा गया था।
हाँ जी।
तो ऐसी जगहों में जब भेजा जाता है तो क्या वो चीज़ें होती हैं जो आप सोच के जाते हैं और क्या वहाँ देखना पड़ता है? कुछ मंदसौर का बताइए।
मैं शिवपुरी में कलेक्टर था और माननीय मुख्यमंत्री जी की वीसी होने वाली थी, तो मैं बैठा हुआ था। तो अब चूंकि मुख्यमंत्री जी की वीसी होती है तो हमेशा कुछ भय रहता है, पता नहीं क्या पूछ लेंगे। इसी बीच मैसेज आया कि वो वीसी आज नहीं होगी, तो हमें बड़ी खुशी हुई कि नहीं हो रही, कुछ हो गया, चलो आज का दिन हो गया, कल देखेंगे। फिर पता चला कि शिवपुरी वो मंदसौर में गोलीकांड हो गया, छः किसान मर गए। तो एक मन में ये भाव आया कि भाई मैं तो शिवपुरी का कलेक्टर हूँ, बहुत दूर है मंदसौर से, और यहाँ तो सब ठीक ठाक है, हम तो ठीक हैं। शाम को फ़ोन आ गया कि आपको वहाँ पोस्ट किया गया है, आपका ट्रांसफ़र हो गया। एकदम एक नया चैलेंज सामने आया जिसको मैं सोच रहा था बहुत दूर की घटना है, हमसे कोई लेना देना नहीं, पता चला मुझे ही वहाँ जाना है।
सुबह हम दूसरे दिन वहाँ पहुँचे, रात रात भर चल के, तो देखा कि काफ़ी ख़राब स्थिति थी। करीब मंदसौर से 10 किलोमीटर दूर से बहुत सी गाड़ियाँ जली हुई हालत में खड़ी थीं। गोलीकांड में जो मर गए थे लोग, उन गाँव में बड़ी अशांति थी। हमारे एसपी भी मनोज कुमार सिंह थे, वो नए नए वहाँ पदस्थ हुए थे। ऐसे जगह जब आप जाते हैं एज प्रशासक के रूप में, तब हमें बड़ा महत्वपूर्ण होता है कि हम पब्लिक से संवाद करें, उनको उनके अपने प्रति उनके मन में विश्वास पैदा करें। भाई ठीक है, जो घटना है वो हो गई, लेकिन हाँ कोई अधिकारी है जो मेरी बात सुन सकता है। तो हम लोगों ने मंदसौर में जाते ही मैंने और एसपी ने सबसे पहले ये किया कि जिन गाँव में, जिनके घरों में आ, लोगों की मृत्यु हुई थी, उन घरों में हम लोग गए और कई घर तो ऐसे थे जहाँ पे दाह संस्कार भी नहीं हुआ था।
जी।
दूसरा हम लोगों ने ये किया कि हम लोग फोर्स को दिखावा करके नहीं गए। अगर हम बहुत फोर्स ले जाते तो ऐसा लगता है जैसे हम दुश्मन के रूप में आए हों। हम लोग गांव में गए, लोग चिल्लाए, सब किया, लेकिन हम उनके घर में बैठे, चबूतरे पे बैठे, बात की कि ठीक भाई हो तो गया है, लेकिन सरकार मदद करना चाहती है, सरकार उन दोषियों को दंड देना चाहती है। उसका प्रभाव ये हुआ कि हम सभी छः घरों में गए, सभी गाँव में गए और तीन दिन बाद हमने उस समय जो तत्कालीन मुख्यमंत्री जी थे माननीय शिवराज जी, उनका हमने दौरा भी कराया।
जी।
तो एक प्रशासक के लिए बहुत महत्वपूर्ण है एक उसकी निष्पक्षता के बारे में आज सामने वाले को विश्वास होना चाहिए।
और ऐसा मौका सर कितना डिफिकल्ट होता है। अक्सर ऐसे मौके आते हैं खासकर प्रशासनिक अधिकारियों के सामने कि जनता बहुत नाराज है, बहुत गुस्से से उबल रही है और आपको उसको शांत करवाने जाना है, जैसे यही, तो क्या सोच के जाते हैं आप लोग?
कुछ चीज़ें तो आपको इंस्टेंट डिसीजन लेना पड़ते हैं, आप पहले से सब चीज़ें प्री प्लान्ड नहीं हो सकती, लेकिन हाँ जो बेसिक्स हैं वो हमेशा ध्यान रखना चाहिए।
जी।
हमें अपनी निष्पक्षता, लोगों के प्रति विश्वास। फिर क्या होता है, जैसे मंदसौर में तो मैं नया नया गया था तो मैं बिल्कुल न्यू था, लेकिन जब आप काम कर चुके होते हैं किसी ज़िले में तो आपकी एक छवि बन जाती है ज़िले के अंदर। जैसे मंदसौर का मैं एक उदाहरण आपको बताऊंगा, बहुत घटनाएं वहाँ पे होती हैं, कम्युनल टेंशन बहुत होता है। और इस बीच में हम लोगों ने जो काम किया, एक बार ऐसा हुआ कि एक छोटी बच्ची के साथ रैप हुआ और रैप होने के बाद जो अपराधी पुलिस ने पकड़े वो किसी एक समुदाय के थे। उसका परिणाम यह हुआ कि दूसरा समुदाय पूरा सड़कों पे आ गया। बहुत ख़राब स्थिति थी, छोटी बच्ची थी, जिसको पकड़ा वो सब युवक थे, 25-25 साल के थे, और ऐसा लगा कि पूरा मंदसौर जल रहा है। लेकिन हम लोगों ने सात आठ महीने में जो काम किया था उसमें एक ऐसा विश्वास था कि जो अपराधियों का जो समुदाय था उससे हमने बात की कि इनको दंड देने के लिए आप लोग भी सड़कों पर निकलो, तो लोगों को विश्वास हुआ। और मुझे बड़ी मुझे लगता है वो जीवन की शायद इससे भी बड़ी सफलता थी हमारे प्रशासनिक उसकी, जब अपराधियों का समुदाय भी बाहर निकला और उसने कहा कि इन लड़कों से हमारे को कोई मतलब नहीं, इनको फांसी दो।
जी।
तो अब पीड़ित समुदाय अगर कह रहा है फांसी दो, और जो अपराधी है उसका समुदाय भी निकल के कहने लगे, तो निश्चित रूप से बात ठंडी हो जाएगी।
बिल्कुल।
बाद में उनका केस चला, उनको मुझे जहाँ आजीवन कारावास हुआ, फास्ट ट्रैक कोर्ट में केस चला, लेकिन उस सिचुएशन को जो बात थी जो एकदम हिंसात्मक होने वाली थी वो इसलिए ठीक हुई क्योंकि दोनों समुदायों को ये विश्वास था कि हाँ हमारे प्रशासक जो हैं वो निष्पक्ष हैं, वो कह रहे हैं तो हमें मानना है, इन्होंने हमारी कई जगह मदद की है कई बार। तो ये चीज़ें आपको रखना पड़ेंगी पब्लिक के साथ में।
सर आप सोशल मीडिया पे बहुत एक्टिव रहते हैं, हम लोग ने आपको देखा है लगातार फेसबुक पर अपडेट करते रहते हैं। अब जब यहाँ आ रहे थे तो मैंने आपकी research करवाई तो हमारे लोगों ने यही कहा कि सर सोशल मीडिया पर लगातार अपडेट करते रहते हैं। और अभी एक आपकी पोस्ट बड़ी वायरल हुई थी आपकी बेटी को लेके, जो हमारे पास भी है अभी, जिसमें अपने बेटी श्रुति को पोस्ट का जवाब दिया था, तो वो बड़ी इंस्पायरिंग थी और वो सारी बातें जो आप कह रहे हैं लगता वही है। तो ये कैसे आपको याद आई या आप क्या सोच के आपने लिखी श्रुति को लेकर?
अरे देखो, मेरी बेटी ने कई बार सिविल सर्विस दिया, उसने मेंस दिया, इस बार इंटरव्यू दिया और बहुत अच्छा था, लेकिन कुछ हुआ कि कुछ नंबर से वो सिलेक्ट होने से रह गई।
जी।
और जब सिलेक्ट होने से रह गई तो उसमें कोई एक पेपर ऐसा था जिसमें उसके बहुत अच्छे नंबर आते थे, लेकिन अनफॉर्चुनेटली पता नहीं क्यों उसके बहुत कम आए, अच्छा लिखने के बाद भी। मैंने देखा कि मेरे जीवन में भी ऐसी घटना हुई थी जब मैं इंजीनियर बनना चाहता था और मेरे एक दो एक दो नंबर हो जाते थे, कम हो जाता था।
मन
और आप देखेंगे कि सब जगह ऐसे ही हो रहा है, सौ सीट निकलती है, एक लाख बच्चे बैठते हैं, तो निन्यानवे हज़ार नौ सौ तो कुछ भी करें सौ ही सिलेक्ट होंगे।
बिल्कुल।
तो उन निन्यानवे हज़ार नौ सौ के लिए क्या है? तो मैंने बेटी को पोस्ट ज़रूर लिखी, लेकिन मुझे ये लगा कि ये पोस्ट सबके लिए हो सकती है।
जी जी। बिल्कुल, आपने उसमें लिखा कि भारत के कैबिनेट सेक्रेटरी को कितने लोग जानते हैं, परंतु बाबा आमटे, विनोबा जी जैसे लोग अमर हो जाते हैं। तो आपने एक नए एवेन्यू दिखाने की भी कोशिश की उन लोगों को कि एग्ज़ाम के बाद भी लाइफ होती है।
हाँ, क्योंकि कई बार ऐसा लगता है कि मैं IAS बन जाऊंगा, आईपीएस बन जाऊंगा। ऐसा नहीं है। कितने IAS आईपीएस हैं जो गुमनामी में अपनी सर्विस करके चले गए और कितने शिक्षक हैं जो अमर हो गए।
बिल्कुल।
तो आप समाज के लिए क्या करते हैं, देश के लिए क्या करते हैं, ये निर्भर करता है। पद उतना महत्वपूर्ण नहीं है, पद एक माध्यम हो सकता है।
एक हमारे पास पोस्ट और हमारी जिसने research की उसने दी है कि बेटियां इतनी चिंता करती हैं सुबह और शाम, आपने उसमें लिखा है, ये क्या सोच के लिखा है, ये बहुत दिलचस्प है।
आ, कुछ ऐसा होता है जो हल्के फुल्के मूड में भी लिखा जाता है, हमेशा गंभीर तो हम नहीं रहते, तो ये हल्के फुल्के मूड का है।
जी जी। हाँ हाँ।
मैंने देखा है, मैं भी पुरुष हूँ, हम अपने परिवार का उतना ध्यान नहीं रख सकते हैं जितना बेटियां या महिलाएं रखती हैं।
जी।
तो <laughs> मुझे लगा कुछ ऐसा घर में था तो मैंने इसको डाला था।
सर एक चीज़ और है कि हमने देखा कि आप गीता पे आपका बड़ा स्पेशलाइजेशन है, लगातार आप स्पिरिचुअल हैं। आपकी बहुत सुंदर सी किताब है, ये है शिवान से शिव तक। आपने जो कैलाश मानसरोवर की यात्रा अपनी पत्नी के साथ की थी और उस पर आपने बड़ा सुंदर सा ट्रेवलॉग लिखा है। तो ये इसको मैंने यात्रा करना अलग बात होती है, मगर उस पर लिखना बड़ा एक, एक अलग काम है। तो ये क्या सोच के आपने लिखा?
जो यात्रा होती है, सामान्य रूप से जो ट्रैवलॉग लिखे जाते हैं वो घटनाएँ होती हैं, कैसे हुआ, कहाँ गए, कहाँ रुके, क्या खाया। चूँकि कैलाश मानसरोवर की यात्रा एक स्पिरिचुअल जर्नी है, हम उस यात्रा के माध्यम से कैसे अपने अंदर से जुड़ते हैं। हम कहते हैं हम शिव जी के दर्शन करने जा रहे हैं, पर वो शिव तत्व क्या है जिसकी हम अनुभूति करने जाते हैं। तो हमने जब यात्रा की तो हम लोगों ने करीब 200 किलोमीटर बर्फ़ में पैदल चले भारत से वहाँ जाते जाते। इस समय जो स्पिरिचुअल अनुभूतियाँ मुझे हुई, उसको मैंने और मेरी पत्नी भारती ने ट्रैवलॉग के माध्यम से वो स्पिरिचुअल जर्नी है जो इसमें दी गई है।
अच्छा।
और इसका उद्देश्य है कि हम तीर्थ यात्रा करने तो सब लोग जाते हैं, लेकिन कितने लोग हैं जो तीर्थ यात्रा का लाभ लेते हैं।
जी।
कई लोग केवल मनोरंजन के लिए जाते हैं, कुछ लोग एडवेंचर के लिए जाते हैं। तो लेकिन जो तीर्थ यात्रा असली है वो कैसे होना चाहिए, उसकी तैयारियों के बारे में और उसके अनुभवों के बारे में पुस्तक लिखी थी।
बहुत सुंदर किताब है। ऊपर से लोग कहते हैं ट्रेवलॉग के बाद लोग बदल जाते हैं, खासकर ऐसी जगहों पे जाके। आपने कुछ बदलाव महसूस किया था
आ, मानसरोवर यात्रा में विशेष बात ये होती है, जैसे हम लोग सामान्य रूप से कभी स्पिरिचुअलिटी में बात करते हैं कि मैं हूँ वही परमात्मा है, वही दूसरे में है, वही सब में है, लेकिन इस चीज़ की अनुभूति नहीं होती, हम केवल बौद्धिक रूप से बात करते हैं।
मानसरोवर यात्रा के बाद? जी जी।
जब मैं कैलाश मानसरोवर गया तो उस समय 2014 की बात है, मोबाइल बंद हो गए जाते जाते, कोई संचार का साधन नहीं था। हम लोग सुबह पाँच बजे उठ के चलते थे पहाड़ों में, और खतरा भी होता था, कहीं स्लिप हो जाए तो कई हज़ार फीट गहरी खाइयाँ थीं, उस समय बहुत खतरनाक था जाना।
जी जी।
इस कारण से क्या हुआ, हमारा एक कंसंट्रेशन पूरा रहा, और हम बताएं तो आपको आठ दिन में हम सारी दुनिया भूल गए, सुबह से शाम तक हम चलते ही रहते थे। तो कुछ दिन बाद ऐसा लगने लगा जैसे इस पहाड़ का जो पत्थर है, जो ये पक्षी उड़ रहा है, जो ये गाय दिख रही है और मैं हूँ, इन सब में कोई अंतर नहीं है। ये अनुभूति की बात है। तो ऐसी यात्राएं आपको बदलती हैं। वो अनुभूति हम भोपाल में रह के नहीं प्राप्त कर सकते जो हमने वहाँ प्राप्त की। उसके बाद जो बदलाव आता है वो it can not be described, कहा नहीं जा सकता, पर आपको एक शांति, आपको एक देखने का नज़रिया वो बदलता है।
सर सर आपकी एक अलग शख्सियत है, आप लगातार लिखते हैं, लगातार लिखते हैं, लगातार बोलते भी हैं फेसबुक पे, तमाम जगहों पे। और एक आपका एक बड़ा काम है वो है जो शब्द मानस वाला, ये जो है जिसमें है रामचरितमानस के समस्त शब्दों का अर्थ तथा संदर्भ कोश। सर ये जो है इतना बड़ा, इतना मोटा ग्रंथ है, इसके पीछे की मेहनत कितने सालों की है और ये क्या है?
आ, हम लोग परंपरा से रामचरितमानस से जुड़े हैं और कई बार हम प्रवचन जब सुनते हैं तो हम देखते हैं कि कई लोग एक ही शब्द की कई तरह से व्याख्या करते हैं।
जी। जी।
कई बार हम देखते हैं कि हमें कोई एक चौपाई की आवश्यकता होती है पर यह नहीं पता चलता कि ये कहाँ मिलेगी। तो मेरी पत्नी भारती और मैंने सोचा कि हम लोग एक ऐसा एनसाइक्लोपीडिया तैयार करें जिसका हर शब्द रामचरितमानस में आया है, उसके सारे संदर्भ और जिन अर्थों में वो तुलसीदास जी ने उपयोग किया है वो सारे अर्थ एक स्थान पर रहें। तो हम लोगों ने 2000 में इस काम को शुरू किया था और 2017 में जाके ये पूरा हुआ।
और इसके बाद मुरारी बापूजी ने इसका विमोचन किया था।
अरे वाह।
तो ये शब्दमानस आपके पास है, एनसाइक्लोपीडिया है रामचरितमानस की पूरी।
तो इसमें आपने कितने शब्द रखे हैं और कुल कितने शब्द हैं? और
रामचरितमानस में हमने पूरे शब्द इसमें लिए हैं, कोई नहीं छोड़ा।
जी जी।
जो क्रियाएं हैं, जो विशेषण हैं, नाउन हैं, संज्ञा है, सब लिए हैं। तो इसमें हमारे 14,611 शब्द हैं। थोड़ा सा कई बार भेद हो जाता है, जैसे राम कृपा, तो हो सकता है किसी संस्करण में राम और कृपा अलग-अलग हो और किसी में एक साथ हो।
जी।
तो हमने 14,611 किए हैं, कई संयुक्ताक्षर भी हैं, उनको अलग करेंगे तो हो सकता है 150 का अंतर आ भी सकता है।
तो सर इन सब के लिए आप कैसे वक्त निकाल लेते हैं, इतना लंबा गहन लेखन, जबकि आपको जिम्मेदारियां भी बड़ी महत्वपूर्ण मिलती आई हैं हमेशा से?
मुझे लगता है कि जिसको जिस काम में आनंद आता है उसके लिए समय की कमी नहीं होती है।
क्या बात है, बहुत सही, बहुत सही। और बहुत अद्भुत काम है, यानी इसको इसको लगातार देखते जाओ, पढ़ते जाओ तो लगता है। तो आप रामचरितमानस से आपका जुड़ाव कैसे हुआ? आप गीता पे भी लिख सकते थे, रामचरितमानस पे क्यों लिखा?
हाँ, देखिए, वास्तव में जुड़ाव तो मेरा सबसे पहले जो मैंने स्वामी आत्मानंद जी का उदाहरण दिया जिसने मेरे जीवन को बदला, तो वो गीता ही थी और हमारा मुख्य गीता है। और रामचरितमानस इतना सहज और सरल है कि गीता जो बात कहती है वही बड़े सरल शब्दों में तुलसीदास जी रामचरितमानस में कहते हैं। तो रामचरितमानस एक तो परंपरा से जुड़े हैं, हम बुंदेलखंड के हैं और बुंदेलखंड में गीता तो हर कोई नहीं पढ़ता, रामचरितमानस तो हर कोई पढ़ता है, तो बचपन से ही रामचरितमानस से जुड़े हैं।
सब पढ़ते
गीता से जुड़ना तो तब हुआ जब हम बड़े हुए, तो रामचरितमानस से हमेशा से जुड़े हैं।
सर पर बात वही है कि हम एक प्रोफेशन में कितने कितने काम करने पड़ते हैं। आप एक तरफ गीता और रामचरितमानस पे आपने लगातार लिखा और सरकार ने आपको जिम्मेदारी दे दी थी एक बार कमिश्नर आबकारी एक्साइज के, एक पढ़ने लिखने स्पिरिचुअल शख्स जब आबकारी विभाग में जाता है तो वो कैसा अनुभव था?
आपको अपनी प्रोफेशनल और पर्सनल लाइफ को अलग रखना पड़ेगा और सारा वेदांत यही तो कहता है। अगर आप दोनों को अलग रखने में सक्षम हैं, इसी का अगला चरण है कि हम अपने आप के, अपने आत्मस्वरूप को और संसार में जो लिप्त हैं इसको हम क्या अलग-अलग समझ सकते हैं। तो यही एक चरण है। जब मैं, भगवान ने मुझे आबकारी कमिश्नर बनाया, मैं दिन रात बात करता था कि शराब के ब्रांड कौन से हैं, कितने में बिक रहा है, कहीं कमी तो नहीं हो गई। लेकिन उसके साथ भी मुझे पता था कि मैं तो नहीं पीता हूँ, मैं तो इससे बिल्कुल अलग हूँ, लेकिन मेरा दायित्व तो है। जब गीता में अर्जुन से कहा, अर्जुन ने कहा कि मैं अपने स्वजनों से युद्ध नहीं करूँगा, तो भगवान ने कहा नहीं, ये तो तुम्हारा कर्तव्य कर्म है और तुमको कर्तव्य कर्म को अनासक्त भाव से करना है और उसके ऊपर ही पूरी गीता बनाई गई। तो जीवन में ऐसी परिस्थिति आती है जो आपका कर्तव्य है, लेकिन भले आप उसको पसंद नहीं करते हैं, लेकिन कर्तव्य आपको करना पड़ेगा। तो मुझे लगता है जब एक्साइज कमिश्नर में बना तो मेरे सामने ऐसी ही स्थिति थी।
आप जब एक्साइज कमिश्नर में बने तो हम सब लोगों को हैरानी हुई है, बहुत आश्चर्य भी जताया कि आपको कहाँ और कैसे विभाग में भेज दिया। मगर आपने एक विभाग और अच्छी तरह से संभाला हुआ है, वो है जनसंपर्क का। आपको संचालक जनसंपर्क बनाया गया था। तो सर वो हम मीडिया वालों से निपटना वो कैसा चैलेंज होता है जरा उसके बारे में बताइए कुछ। क्या आप लोग
अगर हम अगर हम ये कहेंगे कि मीडिया वालों से निपटना तो फिर नहीं निपट पाएंगे।
<laughs> पर कैसे हम वॉच करते हैं, कैसे हम लोग को डील करते हैं?
नहीं, हमारा देखिए मेरा समय कम रहा है, बहुत ज़्यादा समय नहीं रहा, मैं मात्र चार माह रहा, तो मैं नहीं कहूँगा कि मुझे कोई बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस है, लेकिन मीडिया के साथ और समाज के दूसरे वर्गों के साथ अदरवाइज़ तो संपर्क मेरा लगातार पैंतीस छत्तीस साल की सर्विस हो गई है। तो मेरा फिर भी अभी कहना है कि अपने बारे में लोगों में विश्वास पैदा करना सबसे बड़ा चैलेंज है, और अगर आपने उसमें कर लिया और उसको कायम रखा तो फिर आपको कोई चुनौती नहीं आती है, फिर आप चुनौतियों से पार हो जाते हैं। लोग आपकी बात का विश्वास करते हैं, मानते हैं और फिर अपने आप घटनाक्रम आगे चलना शुरू हो जाता है।
तो सर अगले चार महीने में आप एक लंबे करियर के बाद रिटायरमेंट भी आपका करीब है, तो एज ए प्रशासनिक सेवक जो नई पौध आ रही है प्रशासनिक अफसरों की, उनके लिए क्या संदेश देना चाहेंगे?
जी।
क्या सोच के इस प्रोफेशन में आए और क्या चुनौती होती है, उसको कैसे निपटे?
हाँ, मुझे ऐसा लगता है कि जो कंपटीशन का जो स्वरूप में परिवर्तन आया है और कोचिंग का प्रभाव बढ़ा है और कुछ ऐसा हो गया है कि जो बच्चे आ रहे हैं उसमें ग्रास रूट लेवल से आना चाहिए, शायद उसमें उतने नहीं आ रहे हैं जितने पहले आते थे। तो जो बच्चे आए हैं वो बड़े विद्वान हैं, बड़े इंटेलेक्चुअल हैं, बहुत इंटेलिजेंट हैं, लेकिन उनको नीचे जुड़ना है। अगर मान लीजिए वो किसी ऐसे कॉलेज से आए कि हार्वर्ड में भी पढ़ लिया, आईआईटी में भी पढ़ लिया, लेकिन वो समाज में नहीं रहे हैं, सोलह साल की उम्र में चले गए और सारा उन्होंने अपना पूरा समय उस कैंपस में निकाल दिया है, तो उनके लिए बड़ा चैलेंज है कि वो जिस गांव में जाके उनको काम करना है, उन लोगों की मानसिकता को समझना है, उसको वो समझें। और दूसरा, प्रशासन में आप आवश्यक नहीं कि आपसे हर कोई खुश होकर लौटे, पर आपसे हर कोई संतुष्ट होकर लौटना चाहिए। हम उसका काम ना कर पाएँ, लेकिन उसको विश्वास होना चाहिए कि हाँ, इन्होंने प्रयास किया था, लेकिन शायद नियम में नहीं था या कोई दूसरी बात थी, ये नहीं हो पाया। अगर हम ये हमें लगता है नए बच्चों के लिए बड़ा चैलेंज है, जो खासतौर से बहुत महानगरों से आ रहे हैं और बड़े-बड़े इंस्टीट्यूट से आ रहे हैं।
सर हालांकि हम लोग देख रहे हैं पिछले कुछ वक्त में बड़ा बदलाव भी हुआ है कि अब एक लोअर मिडिल क्लास के बच्चे भी क्रैक कर रहे हैं। पहले हम लोगों ने देखा कि हमेशा बड़े घरों से बच्चे आईएएस क्रॉस कर क्रैक करते थे, मगर अब जैसे पहले मैंने देखा कि चारइमली के बच्चे होते थे, मगर अब शिवाजी नगर के बच्चे भी होंगे, तुलसी नगर के बच्चे भी अब सामने आने लगे। तो ये एक बड़ा बदलाव तो है आईएएस या पीसीएस में जो बच्चे जा रहे हैं। मगर सरकार ने कुछ और नए तरीके से भी बच्चों को या नए युवकों को प्रशासनिक सेवा में लाने की सोची है, जो अलग अलग जगह सीईओज होते हैं उनको जोड़ना कितना अलग अलग कंपनीज में काम करते हैं, सीईओ होते हैं, पीछे से एंट्री जो करवा रहे हैं, तो क्या इससे कुछ फ़र्क पड़ेगा प्रशासनिक सेवा में?
अलग अलग जगह नहीं, जो आप लेटरल एंट्री की बात कर रहे हैं वो बहुत ऊपर के लेवल पे, जॉइंट सेक्रेटरी लेवल पे है और उसके लिए तो अलग से विवाद चल रहा है, उसमें हमें कुछ नहीं कहना।
लेटरल एंट्रीज। जी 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 जी।
लेकिन जो बच्चे आ रहे हैं, एक और अंतर आया है कि पहले बच्चे पहले भी छोटे घरों से आते थे, अंतर इतना हो गया कि मीडिया का प्रभाव इतना हो गया कि आप लोग छांट छांट के लाते हैं और उनको दिखाना शुरू करते हैं।
जी।
पहले भी हम कितने बच्चों को जानते हैं जो आए हैं, ऐसा नहीं है आते हैं। एक अंतर ये आया है कि अभी बच्चे चाहे वो छोटी जगह से आए हों बड़ी जगह से, दूसरा चैलेंज ये है वो आभासी दुनिया में ज़्यादा रह रहे हैं, उनको उससे निकल के ठोस दुनिया में आना है, वो भी उनके लिए एक चैलेंज है।
सोशल मीडिया सर कितना असर डाला है तमाम चीज़ों पे, आप लोगों के कामकाज पे और ज़िंदगी में भी, आप किस तरीके से देखते हैं उसको?
सोशल मीडिया दोनों तरह से पॉजिटिव नेगेटिव दोनों डाल रहा है। एक तो वो इन्फॉर्मेशन भी देता है, हमारा मूल्यांकन भी करता है, उतना ही डिस्ट्रैक्ट भी करता है, दोनों चीज़ें हैं।
जी।
तो हमको इसके बीच में चलना है। मैं कई नए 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 IAS ऑफिसर्स को ऐसा देख रहा हूँ जो मीडिया में बहुत मीडिया प्रेमी हैं और अपने साथ कैमरा लेके ही चलते हैं 24 घंटे।
जी।
मुझे नहीं लगता वो कोई ठोस काम कर रहे हैं, उतना करना ठीक नहीं है।
जी।
लेकिन आप अगर अच्छा काम कर रहे हैं तो मीडिया से शेयर होना चाहिए, लोगों को पता होना चाहिए। सो एक सामंजस्य रखना पड़ेगा उनको दोनों के बीच में।
सर आपने बिल्कुल सही कहा, एक सामंजस्य रखना पड़ेगा personal life, private life, social media की लाइफ और आपके अधिकारी के जो एक जन सामान्य लाइफ होता है उस समय, तो एक सामंजस्य तो ज़रूरी है और वही सामंजस्य आपको एक ऊंचाई तक वो एक ले जाता है और आपको एक गहरा व्यक्ति बनाता है।
ले जाएगा।
सर आप यहाँ आए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया और आपने जिस तरीके से हम सब लोगों को अपने करियर और अपनी किताबों के बारे में बताया उसके लिए हम हमेशा आपको याद रखेंगे। सर बहुत बहुत शुक्रिया, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ये थे ओपी श्रीवास्तव जी और अगली दफ़ा The Talk Time में हम आपको किसी और ऐसी शख्सियत से मुलाकात करवाएंगे। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।